हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो रेडियन्ट कम्पिटिशन क्लासेस मैं आज आप लोगों के समवच बी एससी थर्ड ग्रिजुएट लेवल का कट अफ के बारे में चर्चा करने वाला ये अतिम हत्रपुर्ण वीडियो होगा आप लोगों के लिए और जानते हैं कि अब एक्जाम हो चुका है दो फेज में जो कि एक वार एक्जाम पांच मार्च को हुआ है अब मैं आप लोगों के बारे में बतानी वाला हूँ इन सभी पोस्ट के लिए एक्जाम आयोजित की गई है वैकंसी देखेगा टोटल कितना है आप इसको भी देख लीजेगा 2187 या दोजार एक्जार एक्जार बाइस सेलेक्शन प्रोसेस पीटी होगा मेंस और इंटर्व्यू कुछ पोस्ट के लिए इंटर्व्यू है सची वाले साय के सब के लिए इंटर्व्यू नहीं है या फिर किसी चीज के लिए जो है टाइपिंग भी है जैसे डाटा इंटी ऑपरेटर इस सब के लिए तो आप यहां पर मैं आप लोग को कट अफ का प्रेडिक्शन करूंगा यह निश्चित रूप से सही तो नहीं होगा लेकिन यह आंसिक रूप से सत्य होगा चलिए आप इसको हम लोग डीटेल से देखते हैं तो इस परकार आप लोग देख पार है कि 487 जो है यह 217 इसका पोस्ट है पीटी मेंस और इंटर्विव इसमें लिया जाएगा चलिए हम लोग आप थोड़ा सा डीटेल देख लेते हैं कट अफ का चर्चा कर लेते हैं यह B.S.C. 3rd CGL कट अफ दोहजार तईस इन दा कमाइन ग्रेजुट लेबल दोहजार तईस एग्जामिनेशन अटोटल नमबर ओफ 150 कोस्टेंशन से इन इग्जामिनेशन नीज तो नोट एट कट अफ मार्क्स पूर प्लिमिलिडी एक्जाम विल रिलीज़ए ओफिसियली बाइद बिहार स्टाफ सेलेक्शन कमिशन अलॉंग विद रिजल्ट इस हाइली इस्टिमेटेड देट देट कट अफ जेनरल काटिगरी केंडिटर स्कैन बिट्विन चार सो अठाट से चार सो तेरा नमबे मार्क्स यानि के 80 से 81 परसेंट तक इसका जेनरल का कट अप जा सकता है 80 परसेंट चली आप यानि के आप लोग देख रहे हैं कि 150 कोश्टिन पुछा गया था यहां पर थोड़ा सा गलत लिखा गया है आप इसको थोड़ा सा देख लीजगा प्रतिक जो कोश्टिन होगा ये चार मार्क्स का होगा तीन नमबर का नहीं होगा चार मार्क्स का होग और 15.60 यानि के कुल मिला करके 600 मार्क्स का होगा 600 मार्क्स में यदि आपका 478 ये देखेगा ये पेपर कटिंग मैं आपको बता रहा हूँ ये मेरा खुद का अनुमान नहीं ये पेपर कटिंग ये 478 से 483 मार्क्स इसके हिसाब से जो भी जिनका भी आ रहा होगा वो पीट सीजल 3 मेरिट लिस्ट तो हचारती से 187 वेकंसी हैं और सचिवाले साहिक प्लानिंग एसे मला मलेरिया इंस्पेक्टर डटा इंटी अप्रेटर ग्रेट सी और और अडिटर पोस्ट नंबर ऑप पर्टिस्पेटर तिंद एक्जाम दोज हूँ और मेरिट लिस्ट विल एक्जाम जो भी पीटी परिक्षा पास किजेगा मई और जून में इसका में से लिए जाने की प्रॉबैबिलिटी है मेरिट लिस्ट विल बी कहरी दर रॉल नंबर ऑप केंडिएस फूज स्कोर इन फॉर्स्ट इस्टेज उप सेलेक्शन प्रोसेस विल बी लिस्ट एक्वर टू कट अप जो भी कट अप मार्स को चुईएगा आप में से दने के योग बन जाईएगा दोस्तों तो इस परकार करका कट अप यहां इसके हिसाब से जरुआ कर दीजेगा तो आप अपने कटिगरी का नुमान लगा सकते हैं दोस्तों तो इस परकारी पेपर के कटिंग के हिसाब से मैं हम आप लोगों को कट अब बताया अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर और प्मेंट जहर कर दो कि जिए का धन्ने बाद